कि अन्सिक समिकरण मेथड के द्वारा आज हम समिकरण को संतुलित करना सिखेंगे इससे पहले वीडियो बनाया हूं वह अनुमान विधी पर बना है अगर आप वीडियो नहीं देखे हो तो उसका लिंग मैं निचे डिस्क्रिप्शन बाक्स पर दिया हूं आप वहां से जाक होते हैं तोड़ने के बाद उसको संतुलित करता हैं फिर उनको जितना भाब तोड़ते हम सब को क्या कर देते हैं अपस में जोड़ देते हैं यह होता है विधी में भी क्या करते हैं अनुमान विधी के द्वारे इसको संतुलित किया जाते हैं तो चलिए एक एक्जामपल लेके चलते हैं कार्बन का यह तो तो चलो यहां से यह अभिकारक हो गया यह उत्पाद हो गया ले लेते हैं यहां से पहले किसे को ले ले लेते हैं l so 4 को ले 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 यहां से अपने को अभिकारक लेना है अभिकारक लेने के बाद इधर वाला देखना है कि यहां जो इस अभिकारक से क्या-क्या उत्पाद बन सकता है उसको लिखने कि इतना लिखने के बाद आपको इसको संदूलित करना है कि मतलब इधर क्या हो रहा है औक शिजन की संध्या कम हो रही है तो यहां पे चार यहां पे तीन तो क्या मैं एक अक्सिजन ऐसे लिख सकते हूं इसमें बिल्कुल लिख सकते हैं इसमें जो एस्ट्रा हो रहा है देखो प्रोड़क्त बनने के बाद उत्पाद बनने के बाद जो भी एस्ट्रा बचेगा उसको इधर लिख सकते हैं तो इसको छोब नाम हम देते है कि इसको क्याल हेदिய हम समें एक दे दिया ठीक है यह जो हमारा पहला व Margaret विप इसको ले दिए स्कों एसको लेते हैं कार्बं को नेसे पर कारबन को लेने पर लेसे कारबन है यर्फ इधर करें इनको संतुलित करना है क्या कारवन क minist कிया करना इधर darling देखो इधर देख लेना आक्सीजन है न तो इस दुरों को समत्री कारते हैं इसको अक्सिजन लुखूंगा तभी तो ना तो देखो इधर दो अक्सिजन है और इधर एक तो इसके सामने में क्या लिख दूँँ दो लिख दूँ ठीक है इसके सामने में क्या लिख दिया तो अब ये सम्तुलिद है ठीक है ये हो गया हमारा समीकरण दूसरा ये पहला समीकरण और ये दूसरा, अब देखो, इन दोनों समीकरण को देखो, क्या करेंगे, ये दो अक्सिजन है, तो इधर के अक्सिजन को काटने के लिए हम इसमें कितना को गुणा करेंगे, दो का, तभी तो ये कटेगा, तो इधर इसमें दो का गुणा करेंगे, ठीक है, तो क्या करेंग किस समी कशरण को करते हैं कि गुना करएं दो का गुणा करेंगे दोनों different about the government the बेस्ट होगा तब वहाँ यह कट है तो देखो इसके सामने भी क्या हो जाएगा अब देखो जब इसके क्या कर देते हैं जोड़ देते है अब कुछ कटता है कि नहीं कुछ नहीं करता है तो जितना बचा उतने को लिखो तो कारबन को लिखो प्लस इधर कितना है 2-s-2-s-o-4 इधर होगे अभी कारत अब इधर उत्पार में जितना उतना को लिखो इसको लिखे प्लस कार्बन डियकसाइड है इसको लिख लू प्लस क्या है इधर 2H2O यह वो तो कड़िया है ठीक है तो इसको देखो यह संतुलित है कि लिए आप चेक भी कर सकते हैं कार्बन एक है कार्बन एक है इधार hydrogen के संगे कितना है दो दूनी चार इधार fuel कितने है सामने में दो लगा है छार तो इस प्रकार से जब हम संतुलित है तो वो क्या कि लाता है हमारा आंसी समीकरन कराता है partial equation method कराता है ठीक है तो चलिए एक और example लेके इसको समझते हैं इसके बाद example 2 देखते हैं copper plus S2SO4 से कहावा रहा है S2SO4 plus S2 plus S2 यह product बारा ठीक है तो यही सबसे पहले क्या करते हैं का भीकारक लेते हैं दोनों इसे कोई एक बड़ा वाला ले देते हैं ठीक है तो H2SO4 तो S2SO4 से क्या बनने की संभावना दिखाए दे यहां पर SO2 और S2O बन सकता है SO2 plus H2O यह बन सकता है इसे ठीक है इसमें भी hydrogen तो यह बन सकता है यह निवल सकता है तो copper तो इसमें है नहीं तो देखो यहां पर 2 hydrogen है 2 hydrogen है sulfuric, sulfuric, oxygen तो इधर 2 और 3 मतलब एक oxygen यहां पर क्या हो रहा है एस्ट्रा होगा उसको साड़ में लिख देना है प्रोडक्ट को लिखने के बाद जो भी एस्ट्रा बचेगा उसको साड़ को लिख देना है कोई दिखकत नहीं है उसके बाद किधर क्या लेते हैं copper को लेते है copper को लिए copper से क्या बन सकता है Cu SO4 अब copper से तो copper यहां पर मिल जाए इसको मिक्स कर सकते हो कोई दिखकत नहीं है ना इधर वार इधर होना चीह है तो S2SO4 का copper के साथ क्रिया कराएंगे तो क्या बनेगा Cu SO4 और extra क्या रहा है 2 hydrogen extra हो रहा है copper 1, copper 1, sulfur 1, sulfur 1 oxygen 4, oxygen 4 इधर hydrogen 2 है तो मैं क्या करूं hydrogen को लिख दूं च्रौं हरा है की नहीं हो रहा है हो रहा है । लेकिन जो extra हो रहा है तो इसको h2 के रूप में नहीं लिखना है इसको हम कैसे लिखेंगे इसको हम ऐसे लिखेंगे जो भी extra बचेगा उनको इधर आइड कर लो अलग से तो इनको क्या करेंगे क्या करेंगी तो जब इनको जोडते हैं तो एक तरफ हमको क्या करते हैं हम इधर वाला पक्ष लेप्टसाइट और राइडसाइड को मिलाते हैं देखते हैं कि यहां पर और यहां पर समीकरन पहला है और यह हमारा समीकरन दूसरा है कि नियां में कि अभिकार को तोड़ते हैं तो को तोड़ने के बाद में क्त LOOK करते हैं संतोरिष करने के बाद उन्ह जितना अभिकारत फंस विआ ंक क्या पूर आप था इस वपर है नहीं से फिर क्यात वर दाएंगे दोड़ गया कर और इस प्रकार से समिक्रण को संतुलिद करना आप मिला आपकर देख सकते हैं बिल्कुल समिक्रण को क्या करते हैं संतुलिद करते हैं इसको कैसे बनाएंगे इसको भी यहां सी किसी एक को ले लो जैसे कि हम इसको ले लेते हैं चैनल त्री को समिक्रण की किसमें इसमें इसको ले लो फिर प्लस और किसको ले सकते हैं एक जो इसके सामने क्या लगा देए दो लगा दे तो नेट्रोजन के के सामने हमको क्या लगाना पड़ेगा और उक्सिजन कितने हो जाते हैं इधर एक है और वाधर Esto कितनी त्री ऑक्सिजन एस्ट्रा हो रहा है अब देखो यह हो आमारा समीकरण एक अब यहाँ पर यह वाला अभिकारक ले लिए इस वाला अभिकारों को लेते हैं अब देखो अब देखो अब एक अप्सिजन जोड़ना पड़ेगा अब एक चीज ध्यान दो एक चीज क्या द्यान देखां इधर अक्सिजन कितना है समयकरण दो में कितना को अबड़ेगा समयकरण 2 में हम वाला औक्सिजण और यह वालाया area करते हैं कितना को मुझा कर देखांए मैं क्थान को यहाँ जाए इस में हम दुना को क्वुना करें तिन वर थीक रप्रूंचल हो गया इस थेफ़ीग घीत नीप रण इसमें भी तीन तो यह दोनों क्या हो जाएगा कटे जाएगा तो अब जो बसते हैं उसको क्या करते हैं जोड़ते हैं तो देखो इधर कितना बचा है सब्सक्राइब जोड़ते हैं इसके बाद देखो इधर क्या है तो किसी को भी लिख सकते हो तुम यहां से अगर सुरवात में वहां तो इसको पहले लिख लो प्लस उसके पाद S2O को लिख हो तो यहां पर एक और यह तीन तो तीन और इधर चार एस्टूओ हो जाएगा जल की संख्या चार होई प्लस यह तो कट गई है यह क्या बच्छे है तिन सल्फर बच्छे है इस प्रकार से समीकरन को क्या करना है संतुलित करना है तो देख लो आप बिल् प्लस एन तो चलिए देखते हैं पर इन दोनों को क्या करें आपस में क्रिया तो को देखा जाए तो इन दोनों को लेना ही पड़ेगा तो इन दोनों को लेते हैं चाहिस को बना ले अब इनको संतुलित करके देखो यहां पर कितना है है तो तो इधार दो रहने के लिए इसके सामने में रिखने पड़ेगा उडियं दो लिखना पड़ेगा सोडियम दो लोई लोई दो गाई शोडियम दो लोई थे अभी अच्छाइचोगा जाएक देखो आप अधर कितने है अधर कितने है तिन दू निच्छ है और इस अधर टोटल सात अक्सिजन इस प्रोड़क्ट्र निकल गया तूआ जोड़ेते हैं तो क्या बनता है एन हे बना इसब % संतुलिद करो तो सोडियम एक सोडियम एक क्लोरीन दो क्या लागा दो हो जाता हैं तो तो साधस्ट जो लिए टो इस्ट्रा ओश्टरा ओश्रोई कर अरहे तो हो रहा है और है तो मिली को कि यहाँ के थे तब को प्रसन के अक सब्सक्राइए और दा देखियाज कि हतनी में जो है कि अत्र एक तुब क्या हो रहा यहां पर कि इसको बोड़ीख सकती हूं आप तरह देखो है और याप पांच ऑख्सिजन एक अक्सिजन एक तो इसमें पांच का गुणा करता हूं इसमें पांस में तरए बात करते हैं इसमें पांस और पर चुन जाएगा है किसमें तो पांस ढूना करते हैं तो फंस-टोफ नहीं कितना हाइगा 1-10 तुसके बाद अब देखो 5 जाएगे उसके बाद देखो और कुछ करते हैं क्या नहीं करता है जो बाचा उसको लिख दो तो अब सोडियम हाट्रक्साइल दो है इधर भी अच्छा देखो यह तो और यह 10 दस और 2 कितना हो गया बारा सोडियम हो जाएगा एफ वेच की शंख्या टोटल दस और दो बारा ठीक उसके बाद प्लस क्लोरिन कितने हैं पांच है इधर एक है तो पांच और एक इतना हो गय हो गया है तो इसको लिखा आप टू एक मोलिकूल स्काइब और यहां पर पांच है तो पांच है कितना हो गया है चैस्टू हो गया है इस प्रकार से हमारा समीकरन क्या होता है संतुली थो आप देख सकते हैं सोडियम बारा हो गया इधर देख लेना इसको इसको इस प्रकार से आपको आंसिक मैठाट के द्वारा किसी भी समीकरन को क्या किया जाएगा संतुली किया कर सकते हैं ठीक है तो आपको अच्छे से समाज में आया होगा तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें थैंक्यू